हेलो दोस्तों, बात करते हैं आज कोर्ट के बड़े फैसले को लेकर। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, यूके ट्रिपल भर्ती मामले में काफ़ी मास्टरमाइंड यहाँ पर पकड़े हुए थे, उनमें से कई लोगों को रिहा कर दिया गया। इससे पहले भी कई लोगों को रिहा कर दिया गया है और यहाँ पर कई महत्वपूर्ण फैसले लिए गए थे, जिसमें यहाँ पर हाईकोर्ट ने अभी हाल ही में जो विधानसभा सचिवालय में वैकेंसी थी उसको लेकर भी फैसला सुनाया है और सीबीआई जांच को लेकर भी फैसला सुनाया है। तो यूके ट्रिपल पर भी फैसला सुना रखा है जिनमें यहाँ पर धांधली हुई थी। तो यहाँ पर समझ में नहीं आ रहा कि कोर्ट जो है इस तरह के फैसले यहाँ पर सुना रहा है और इस पर जो सरकार की जो पैरवी है वो क्यों कम पड़ रही, समझ में ये नहीं आ रहा है। और इस पर जो है कई जो आरोपी हैं उनको अब रिहा करना जरूरी हो जा रहा है क्योंकि उनके खिलाफ ठोस सबूत नहीं मिल पा रहे हैं।
सचिवालय कर्मी समेत जो है पाँच और को जमानत। तो उत्तराखंड में जिन लोगों को गिरफ्तार किया गया था लगातार उनकी जमानत मिलती जा रही है। इससे पहले भी कई लोगों को मिला है। तो और कल यहाँ पर पाँच लोगों को और जमानत दे दी गई है, जिसमें आप लोग देख सकते हैं पेपर लीक मामले में एक लाख रुपए की व्यक्तिगत बॉन्ड और एक एक लाख रुपए की जो है दो जमानती देने होंगे। और कहा गया कि पेपर लीक मामले में यहाँ पर जो शुक्रवार को न्याय विभाग ने सहायक निजी सचिव समेत जो है यहाँ पर पाँच आरोपी की जो है कोर्ट ने मंजूर कर ली है और बचाव पक्ष ने जो है दलील दी कि उसने जो है कोई जो है बर, जो बरामदगी नहीं हुई है, ऐसा वह कोई कहा है। और साथ में ये भी कहा कि इसके खिलाफ जो है कई केवल मौखिक साक्ष्य मौजूद है, सिर्फ मौखिक हैं और जिसको आधार मानते हुए यहाँ पर हाईकोर्ट ने इन पांचों को यहाँ पर जो है एक एक लाख रुपए की जो है व्यक्तिगत जमानत बॉन्ड और यहाँ पर एक लाख रुपये देने की जो है यहाँ पर रुपये के दो दो जमानतें प्रस्तुत करने की शर्त पर जो है जमानत मंजूर दे दी है। तो यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह का हुआ हुआ है, जिसमें यहाँ पर जो आरोपी हैं उनको जमानत दे दी है क्योंकि इनके खिलाफ कोई भी ठोस सबूत नहीं है, तो इसी वजह से इनको रिहा कर दिया।
इस भर्ती में अगर बात करें तो कई लोग जो आशुतोष मिश्रा अपर निजी सचिव है उसको रिहा कर दिया गया है, गौरव चौहान है उसको रिहा कर दिया गया है और गौरव नेगी है उसको रिहा कर दिया गया है, बलवंत सिंह है उसको रिहा कर दिया गया है। तो इस तरह के कई पाँच लोगों को रिहा टोटल कर दिया।